तो जिया दोस्तों कैसे हैं उमीद करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपने चैनल पर आप सभी का स्वागत करते हैं जिया दोस्तों बहुत सारा मेहनत के बाद और बहुत सारा इनलाइसिस के बाद जो है मैंने भी आप लोगों के लिए फाइनल कटप 2022 का बना द भी इशे वीडिव को ज़रूर पूरा देखिए गा क्योंकि इस वीडियों में हम बहुत सारा चीज बताने वाले हैं हैं जॉकि पिछली वहलियों से इस बाले में क्या बदलाव आ रहा है और मार्ठी उपर निचन्च हो सकता है उसका क्या खाइन हो ॹसकता है बहुत सारा logic बताने वाले हैं देगेंगे बिना किसी कारण का आपको इसमें कि cut up clear नहीं करेंगे सारा cause बताकर की cut up clear करने वाले हैं जिससे आप भी जो है कि आस्वस्थ हो जाएंगे और आपको भी लगेगा कि नहीं हमने जो बताया है वो cut up सही में accurate होने वाला है लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत उपर नीचे हो सकता है जो चले बीना किसी देरी का शुरू करते हैं जी हाँ दोस्तों आप सभी को बता दे कि बिहार अमीन भरते 2022 आ चुका है राजस्पन भूमी शुधार भी भाग में और जिसके लिए कोई एक्जाम और कोई फीर नहीं हो जी हाँ दोस्तों जो योगिता डिप्लोमा इन सिविल इंजिनिरिंग वालों का है उसका बात करने वाले हैं और इसमें पाइनल कटब बताने वाले हैं कि किस पॉइंट पे आपका सेलेक्शन होने वाला है तो एक ची और बता दे कि पहले तो आपको पॉइंट निकालने आ उसका 90% निकालिए ठीक है और दोनों को जोड़ दीजे और जोड़ने के बाद जो आ रहा है वो LRC का आपका पॉइंट बन रहा है और उसी पॉइंट फे आपका मेरिट लिस्ट बनेगा देकि काउंसलिंग लिस्ट की बात ना करेंगे क्योंकि बिहार में जितने भी कॉलेज उसके सभी खाहत्तों को कांसलिंग में बुलाया जाएगा क्योंकि कांसलंग जो है तीन गूना बुलाया जा रहा है जो इतने बच्चे नहीं है जो कांसलिंग में सरकार को इतना बच्चा मिल पाएगा लेकिन हाँ जो final merit list होगा उसके अधार पर ही आपका job होने वाला है तो वो जानना बहुत जरूरी है और एक चीज और बताने वाले है कि इस बहाली में betting candidate जो 2019 की बहाली में betting candidate थे उनका होने वाला है कि नहीं होने वाला है वीडियो को पूरा देखिएगा यहाँ मैं last में बता कर दीजिए आप सभी से रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं देखिए यह पिछली पहाली का cut-up है जी हाँ दोस्तों जो 2019 में LRC में रिक्तिया आई थी तो वही यह वही पद है जो special sir में अमीन का था डिप्लोमा इन सिविल इंजिरिंग वालो का था तो यह देखाने का बस एक ही का कौज है जिससे आपको थोरा सा जो है कि यह अंदाजा मिल सके कि आपका सेलेक्शन इस पर होगा या नहीं होगा या इस पर का cut-up क्या रहने वाला है तो बहले बता दे कि जो पिछली वालिय का गया था यह देख सकते हैं आप जेनरल का तेरासी दसम्लों शिक्स थीरी था इडवलुएस का बावन दसम्लों 11 था चुकि इडवलुएस उस समय जेनरल वालों को 10% अड़क्शन मिला था इसलिए EWS का cut-up बहुत लोग चला गया था और फीमेल में सारे लोग सेलेक्ट ह हो गया थे लेकिन इस बार इसका बहुत जादा जो है कि मार्क्श अप हो जाएगा क्योंकि अब लगब लगब सभी जेनरल वाले जो है कि EWS का सेटिफिकेट बनवा चुके हैं ठीक है वही BC और EWS में वही आसपास रहेगा ठीक है WC के बात कर ले तो इसमें भी थोड़ा स उसका उपर हो जाएगा क्योंकि विहार में कोलेजों की संख्या भी बढ़ा है और लट्कियों में बढ़ा है पहले समय में होता था क्या किसा फैसी ब्रांस में लटकिया ही नहीं होती और कॉलेजियों का भी संख्या बड़ा है तो इसके कॉर्डिंग उपर नीचे होगा अब देख सकता है कि जो पासवट गॉर्मेंट कॉलेज से थे उनका क्या कटम गया था चुकि उस समय जो था कि सी फोर से बिहार के जो सरकारी कॉलेज के जो छातर थे उनको ही अरक्षन द प्रकारी तो प्रक्रव करते हैं यहां से आपको सारा कुछ क्यलियर हो जाएगा वाले इस वीडियो को जरूर देखेंगे उनको भी इस बार जो है कि उम्मीद रखे या ना रखे उसका भी किलियर हो जाएगा वह भी तो देखें फ्रेंट्स यह जो है कि फाइनल मेरिट लिस्ट किस पॉइंट में बनने वाला है जो फाइनल कटफ क्या होगा एलरसी डिकॉर्मेंट 2022 का वह हम आप सभी के सामने सोक कर दिया हूं लेकि सब्से पहला जो है कि अगर मेरिट लिस्ट बन रहा है तो उसमें कटफ घंटने का कारねई यह हो सकता है अगर घंटेस तो उसमें होजाया गाग debi 94 seat जो की अत्रिक्त है पिछली बहालियों से ठीक है ठीक है अब जो है कि cut up बढ़ने का क्या chances हो सकता है यह हो सकता है कि 40% जो आरक्षन दिया गया था सरकारी government college के पासवट छात्रों को छात्राओं को लेकिन इस पार जो है कि उसमें बिहार के private छात्राओं को भी जोड़ दिय है तो यहां से जो है कि हो सकता है कि cut up बढ़ सकता है कि इसका 40% का ठीक है आप देखते हैं कि एक मुख्य कारण है कि जो पिछली बहालियों के बाद जो कुरोना आया और कोरोना के दोरान जिस प्रकार से college में marks दिया जा रहा था या जो बच्चे कैरी हो रहे थे उनको भी पर मोट कर दिया जा रहा था तो उस हिसाब से देखा जाए तो बच्चों के अब जो है marks काफी अच्छे आ रहे हैं पिछले कुछ पिछले जो है सालों के अपेक्षा यहनिकि दोजय इस बीस एकीस पाइस इस अब शाद्रे के जो है marks अच्छे आ रहे हैं तो हो सकता है कि इस प्रकार से जो है कि कटफ हाई चला जाए अब कर जाए अब देखे पिछले दो तीन सालों में नई बहालिया भी नहीं होने का कारण करोना के दोरान भी बहालिया नहीं आए और अब तक बहुत सारा बहाली जो लटका वरले की बहाली भी देखिए तो अभी तक क्लियर बहालिया नहीं आई है जिसे कि बहुत सारे चात्रों का उसमें सेलेक्शन हो जाए तो कही ना कहीं सबी चात्र जो है भी भी बेरोजगार है और सब इसमें फॉर्म को अपलाई कर सकते हैं उसके बाद जोब प्रोफाइल तो अगर मैं अपने अधार पे बताओ और अपने में दोस्तों से जो बात हुई उनकी अधार पे बताओ तो जो प्रोफाइल बहुत अच्छा नहींर में ठीक कि आने जोग देखेए अगर जो भी रहाएंगे तो समझवें कि बुरा हाल होने वाला है आपको ऐसा ऐसा चीज़ बताओं की कि मतलब आपको जो है कि जिस से खेत में पानी लगा हुआ है गुटने भर उस खेत में जाकर जमीन का जो है कि मिजरमेंट लेना पड़ता है तो बहुत सारा चीज है जो कि और उसके बाद है कि विभाग से प्रेशर रहता है और यह चीज स्पेशल सर्वे हो रहा है तो मतलब की समय पर कम करवाने के लिए प्रेशर रहता है तो बहुत सारा है कि मांसिक तनाव ज्यादा है और जो प्रोफाल स्टेंडर्ड टाइप का नहीं है कह सकते हैं ठीक है अग कमाई जो है कि उपर नीचे हो सकता है यह जो है कि आपके चेतर सब्सक्राइब करता है तो यहां देखें कि इस परकार से बहुत सारे छात्र फॉर्म नहीं भी वरेंगे जो पर जो पर प्रफाइल कुछ खास नहीं है पिछली भालियों में पिछले साथ सालों के छात्र नहीं वरा था देखिए 2011 में पर्मानेंट बाहली आया था वह भी कि या था तो 2012 13 14 15 16 18 18 तक के छात्र जो है 2019 के बालिया में फॉर्म भरे थे ठीक है तो लगबक सात या आठ सालों के शात्रे इसमें फॉर्म भरे थे और उससमें बता देदिकर समय कॉलेज हूं कि दो 2015 तक कॉलेज जो था मात्र लगबग सरकारी कॉलेज 20-22 था और प्राइबिट मिला दिया जा तो 28-30 कॉलेज तो उसमें जो है कि अभी के मुकाबले जो है बच्चे भी कम पास हो रहे थे और बहालिया भी नहीं आई थी तो हमारे है अन्दाज से जो अभी 3-4 साल में धें 2019-20 20-22 इन चार सालों में जितने 되지 हैं पीषले सेसन में 2015 तक या 2018 पास हुए है 2018 तक पास हुए है बतलाब उसमें एक सेसन में मतलग दो Juliet's करते होग अभी एक सेसन में उतना बच्चा पास कर रहां के लिर कर कारण से जो है कि बज़ों का इंट्रेस्ट उतना नहीं था ठीक है तो इसके कारण भी जो है इन्हांस हो सकता है कटप में बता दे कि इस बार चार साल के शात्र ही मतलब क्या पेक्षा पहले कॉलिज इतना नहीं था पहले बता दू कि 2008 तक जो भी शातर पास किये हैं मतलब उनका इडिमिशन 2015 में हुआ था तक जो कॉलेज हमातर टोटल मिला दिया जाए बिहार में तो 28-30 था सरकारी प्राइवेट मिला दिया तब ठीक है अब बता रहे कि अब कि अब कॉलेज है गॉर्मेंट कॉलेज 44 से और प्राइवेट कॉलेज 24 से यानि टोटल देखा जाए तो 68 कॉलेज जो है बिहार में यहीं सीधे डवल से भी बेशी हो गया है ठीक है ना यहीं 2015 सेशन तक मातर 30 कॉलेज था और अब जो है कि कितना कॉलेज हो चुका है तो सबस आप लेने के कारण मार्क्स बेसिस पर सेलेक्शन होने के कारण है वो लोग नामंकन करवाते हैं चाहिए प्राइबेट हो या सरकारी ठीक है और कहीं न कहीं जो है कि यह अच्छा चीज भी है कि जौब लेना होता है कोई बीचीज आप करते हैं कोई पिजूगे काडियर को जाद से जाद सेयर कीज़ेगा तो चले देखते हैं जो पिछला बहाली का कटप था वो मैंने बता दिया आप लोग देख सकते हैं तो जो है कि आप बता दिया है कि नमर आप जो सीट है 2022 के भालियों में यह कुल इस परकार कैटोगोरी वाज बाटा गए आप देख पाएंग मतलब यह दोनों अगर देखा जाए कि अगर सीट जादा है कॉलेज भी दोगुना हो चुका है तो पिछली बालियों कि अप्रेक्षा इस बार जो है कि थोड़ा मेंटेन कर दिया है दोनों ठीक है और इस बार मार्क्स भी लोगों को जादे आ रहा है तो कटप जो है कि चांसे जाए तो देखे मैंने बनाया है ओपें में 60 परसेंट में 60 परसेंट में मैंने बनाया है कि अन्रिजाब में 82 जाएगा और बता दे कि मैं अपने इनलाइसेज और अनुभव के अधार पर बना रहा हूं इसलिए एक दो नमर उपर नीचे हो सकता है तो अब एक दो सब्सक्राइब बना लिए इसलिए का देख लिए 79 परसेंट जाएगा और डबली डबली वीची जो की जो बैकवर्ड कास्ट की महिला है उनको मिलता अरक्षन 63 परसेंट जाएगा और स्ट की बात कर लें तो 70 परसेंट और स्ट की बात कर लें तो समान है तो इस परकार से जो है कि 71 जाएगा इस परकार से ठीक है अब देखिए इन सभी में आप दो नमर उपर नीचे कर लेंगे क्योंकि हो सकता है कि उस समय थोड़ा दो नमर उपर नीचे हो सकता है अब देखिए एक चीज़ बता देते हैं कि मैं दूसरे यूट्यूबर की तरह बहुत जाड़ा अब कहीं नहीं किया हूं कि पिछली बाहली में बहुत सारे छादर फर्जी भी भर दिया थे और उनका सेलेक्शन भी हो गया था और सारे फर्जी इसलिए दूसरे यूट्यूबर की तरह मैं बहुत जड़ा अप नहीं किया हूं अब देख सकते हैं और भी यूट्यूबर को यूट्यूवर का मैंने देखा है अब जाकर देखेंगे वो 84 बताय हूं है अब देख पाएंगे अब फीमिल की बात कर लें तो अन्रिजर्व में 72 चला जाएगा और EWS में लगभर लगभर और सेलेक्ट हो जाएगा यह जो है फीमिल का है ठीक है अब बात कर लें कि जो बिहार के कॉलेज से अब तो बिहार के जो भी कॉलेज है या प्राइबेट हो या सरकारी हो सभी को अरक्षन मिल रहा है तो यह चीज़ देख लेंगे कि थोड़ा सा जो है कि यहां पर बालेंस रहेगा और थोड़ा सा अब जरूर रहेगा ठीक है तो देखिए कि यहां पर जो है कि जेनरल वालों का 75 परसेंट ज ज़िहां रखिएगा अब वसकी बाद कर लें तो 65 परसेंट जाएगा बीशी की बात कर लें 72 जाएगा अब यह बात किसका कर रहा है हम भीहार के चाहतर चाहत्रहों की बात कर रहें यह यहां हर के जितने भी सिव एस्पी से प्रोबिक ओलेज है सब्सकारी हो यह कर लिए तो 68 जाएगा और स्टी की बाद कर लिए तो 69 जाएगा तो इस परकार से जो है कि बिहार के SBT अप्रूब्ट कॉलेजों का जो है कि कट अप रहने वाला है और इसमें हो सकता है कि 2% उपर नीचे चला जाएगा तो अब देख सकते हैं कि जैनरल वाले का 70% चला जाएगा अगर अप गया तो लो गया तो 73% मैं इसलिए बता रहा हूं कि इस बार जो है कि एक तो सीट जादा है लगबग 70-80% पिछली सीट पिछले भाली की मुकामने सीट जादा है लेकिन इस बार मार्क्स भी छात्रों को बहुत ज ले तो अगर दो परसंट अप गया तो 67 जाएगा और लो जाएगा तो 63 जाएगा वही बीसी के बात कर ले तो अप गया तो 60-70 हो जाएगा लो गया तो तो इस परकार से जो है कि आपका बनने वाला है 2022 अमीन की निवती के लिए ठीक है ना ठीक है न में रख के चलेगा अब बात कर ले बैस्टी बालों चले तो गोड़े में उनका अगर 70 के आसपास है तो वो उमीद लेकर चल सकते हैं लेकिन हम बताएंगे कि 70 से बहुत ज़्याद नीचे है तो आप उमीद करकर ना चलिए फॉर्म भरना है भरिए लेकि उमीद करकर नहीं चलिए ठीक है I hope कि मैं सारा doubt अपका clear कर दिया हूँ और बीना फालतू का उमीद देना सही नहीं है क्योंकि अगर बाद में उमीद टूटेगा तो आप मुझे गली आएंगे तो ऐसा कुछ उमीद नहीं देने जा रहा हूँ चलिए आपसे रिक्वेस्ट रहा कि बहुत जादा समय लगा है इस वीडियो को बनाने में क्योंकि देखे बहुत सारा यूटूबर बहुत पहले हैं जो है कि कुछ भी बनाकर दे दिये हैं लेकि में समय लिए हैं और बहुत सारा जगह से नॉलेज गेन करके आप सभी के ल लगेगा और उमीद करते हैं इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजेगा चले मिलता है नेक्स वीडियो में धन्यवाद